2023 की इस रियल दुनिया में अब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टूल्स राज करने वाले हैं। वीडियो या ऑडियो Editing जनरेशन की बात हो, आर्टिस्ट के Art की बात हो, या फिर लो कोड No code में डेवलपर्स के टूल्स की दिन रात बात हो, Content Writing या कॉपी राइटिंग की बरसात हो, हाँ जी, भरपूर एआई टूल मिल जाएँगे आपको। आज का एपिसोड भी होने वाला है एआई टूल्स पर। हेलो दोस्तों, मैं आ गया हूँ आपका deep story teller Amit Tech Story के नए एपिसोड में। उम्मीद है आपको पिछले chat gpt वाला एपिसोड वरदान या अभिशाप अच्छा लगा होगा। आज के एपिसोड की बात करें तो हम एक ऐसी एआई टूल डायरेक्टरी की बात करने वाले हैं जिसका नाम है Future Pedia. हो भी क्यों नहीं, chat gpt के बाद एआई टूल्स की बाहर से आ गई हैं। चलिए एक एक करके कुछ कैटेगरीज की बात कर लेते हैं, जैसे आर्ट्स, जहाँ पे आप आर्टिस्ट की बात करते हैं, sales, content writing, developer tools coding के लिए, वीडियो ऑडिटिंग Editing टूल्स, कितने तरह के हैं सेगमेंट और कैटेगरी हो गए हैं। चलिए शुरू करते हैं Art कैटेगरी से। एआई कैसे यहाँ पर सहयोग करता है आपके लिए। मिड Journey का नाम तो आपने सुना ही होगा, जिसका यूज करने के लिए आप मिड Journey डॉट कॉम पर जाकर साइन अप करना होगा, जो आपको लेके जाएगा मिड Journey के डिस्कॉर्ड सर्वर पर, जहाँ पर आपको इंटरेस्टिंग टूल के फीचर पता लगेंगे। बड़ा ही मैजिकल तरह से काम करता है ये, आपकी सोच पर काम करता है। जैसा आप इमेजिन करते हो, जिस तरह की इमेज आप बनाना चाहते हो, उसके आधार पर मिड Journey आपको एआई की मदद से बड़ी बेहतरीन सुंदर इमेजिन करने वाली इमेज जनरेट करके दे देता है। इसे यूज करने के लिए आपको सिर्फ इमेजिन स्लैश एक प्रॉम्प्ट मिलेगा जहां पे आपको टेक्स्ट लिखना होगा। फॉर एग्जाम्पल मैं लिखता हूं slash imagine astronaut riding a horse. इस तरीके से लिखता हूं तो इसकी मदद से आप ब्यूटीफुल इमेज जनरेट कर सकते हैं। यहां तक कि यूट्यूब थंबनेल, लोगो, जीआईएफ बना सकते हैं। देखा जाए तो ये आर्टिस्ट या डिजाइनर के लिए एक यूजफुल भी हो सकता है, एक अच्छा टूल माना जा सकता है, लेकिन थ्रेट भी है, क्योंकि सारा काम तो अब क्या करेगा मिड Journey. ऐसे एक और टूल है प्लेग्राउंड एआई, जो कि इमेज क्रिएट करने के लिए काम आता है। एक तरह का ऐसा एआई टूल है जिसकी मदद से आप Art, सोशल मीडिया की पोस्ट में अच्छा प्रेजेंटेशन बनाने के लिए, पोस्टर बनाने के लिए, वीडियोस, लोगोस को भी अच्छे थंबनेल जनरेट करने के लिए आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इस तरह के Art कैटेगरी के फ्री प्रीमियम अनगिनत टूल्स आपको Future Pedia की डायरेक्टरी पर मिल जाएँगे और आप इनका इस्तेमाल भी कर सकते हैं। कुछ मुख्य टूल्स की लिंक मैं ना अपने डिस्क्रिप्शन में शेयर कर ही दूँगा। अब बात करते हैं वीडियो जनरेटर टूल्स की। हाँ जी, वीडियो जनरेट करना भी बड़ा आसान हो गया है। बस टेक्स्ट डालो और उसके हिसाब से वीडियो कन्वर्ट करके दे देता है आपका एआई वॉइस लगाकर टूल। तो ऐसे तरह के टूल्स हैं जिनकी मदद से आप you can create videos from scripts और a blog post using a realistic voices in few minutes that can transform your blog articles into videos. It is more like a text to speech voice control converter. Google और के मेटा ने भी इस तरह की कंपनीज ने भी आजकल ना कंटेंट क्रिएटर के लिए एआई टूल बना दिए हैं। इसी तरह का एक टूल है, इसका नाम है क्रिएटिव रियलिटी स्टूडियो, जो कि वर्ल्ड का फर्स्ट प्लेटफॉर्म है जो कि जीपीटी थ्री को अपने साथ में लगा लेता है और it converts, it basically generate a unique face animation technology वाला काम करता है। It can generate a AI based videos with a very beautiful avatar in few seconds. कहने का तात्पर्य है कि अब आपको वीडियो जनरेशन भी हो गया बड़ा आसान, अब करना है कुछ नहीं काम, बस आपको देनी है एक स्क्रिप्ट जो कि chat gpt भी जनरेट करके दे देगा। तो बड़ा आसान हो गया है वीडियो बनाना भैया मेरे दोस्तों, आपको कुछ नहीं करना है, नॉन फेस वीडियो बनाना है। सबसे पहले जी, जी, chat gpt 3 पे जाओ, स्क्रिप्ट लिखो और इस तरह के जो वीडियो टूल्स मैंने आपको बताए, फॉर एग्जांपल रियलिटी स्टूडियो या फिर फ्लिकी, जहां पर जाकर आप जनरेट कर सकते हैं वीडियोस। अब बात करते हैं एआई कोडिंग में कैसे मदद करेगा। वैसे भी chat gpt के आने के बाद में कोडर की लाइफ तो आसान हो गई है और ये एपिसोड ताजा ताजा ही किया था तो मैं भी कहां रुकने वाला था। मैंने ये बता दिया आपको कुछ ऐसे भरपूर बेहतरीन टूल। उसमें से एक टूल है black box dot black box slash I A I या black, black box hyphen A I, जिसका मदद करने का तरीका बड़ा आसान है। It is purely a AI based coding assistant that can help you in writing a code faster. मतलब 10 गुना टेन एक्स आपको पावर मिल जाएगा। बड़े सही कम समय में आप ज्यादा काम कर पाओगे। It enables you to turn your any question into code. मतलब आपके पास कोई क्वेश्चन है, उसको आप यहाँ पे डालोगे तो वो कोड जनरेट करेगा। It can help you in generating a code from a particular text और अ मे बी अ रिजल्ट। बड़ा आसान तरीके है। इसी तरह के और भी AI based landing page builders आ गए हैं आजकल, जो Sitekick है, बड़ा शानदार सा है, No code लो कोड की तरह ही है, जिसका बेसिकली यूज है, it is more like a AI landing page builder. It allows you to create a beautiful landing page without any need of coding, design और एनी कॉपीराइटिंग स्किल्स। तो भैया ये भी बात हो गई आपकी लो कोड No code की। और भी कोई टूल हो सकते हैं, मैं लो कोड का थोड़ा सा और डिटेल में बताओ यार, कहीं और भी अच्छे टूल मेरे पास अवेलेबल होंगे तो उनको यूज कर लूंगा मैं। durable है, बड़ा ही शानदार है। आप को-, कोई भी स-, अपना बिजनेस कुछ ही पलों में आप जनरेट कर सकते हो एआई की मदद से। वो गए दिन जब आप स्टार्टअप बिल्ड करने के लिए टेक्नोलॉजी का बहुत सहारा लेते थे, अब you have a AI powered platform जिसके हिसाब से आप कोई भी बिजनेस ओनर अपनी वेबसाइट जनरेट कर सकता है, अपनी मार्केटिंग को ऑटोमेट कर सकता है और यहाँ तक कि अपने फाइनेंस को भी मैनेज कर सकता है। इसी तरह एक और टूल है रोबोफ्लो, जिसको रोबोट फ्लो भी कहा जाता है, जो कुछ ही इमेजेस की मदद से आपके कंप्यूटर को ट्रेन कर सकता है और अच्छा सा मॉडल बनाकर मशीन लर्निंग का काम आपको करके दे सकता है। अब तो भैया बहुत हो गई कोडिंग की बात, बहुत हो गई डिजाइन की बात, थोड़ी फन की बात कर लो अमित। क्या एआई टूल फन मस्ती में भी कंट्रीब्यूट करता है? हाँ जी, बहुत सारे टूल हैं, जैसे कि एक है Magic Type, जो बेसिकली आपके लिए ग्रीटिंग्स, पोएट्री या इवन रैप के लिरिक्स भी जनरेट कर सकता है। मगर अगर आप गाने पीने के गाने बजाने के शौकीन हैं, कविताएँ लिखने के शौकीन हैं, तो आप Magic Type AI का इस्तेमाल कर सकते हो। आजकल तो वैसे भी कुछ लोग chat gpt का सहारा ले रहे हैं। बात हो गई है पर्सनलाइज शो रिकमेंडेशन की। मूवी भी चाहिए भैया, अच्छे अच्छे शोज चाहिए तो Watchnow पे जाओ, बढ़िया वाले कैट पर पर्सनलाइज मूवी रिकमेंडेशन पाओ और एआई की मदद से बढ़िया वाले मूवी और शो का आनंद ले लो। इस तरह का पावर है हमारे एआई टूल्स का। वैसे तो बहुत सारे टूल्स हैं अमित, कितने डिटेल में बताएगा तू? वैसे भी आपकी जानकारी के लिए मैंने chat gpt एक महत्वपूर्ण टूल है Future Pedia का, जिसको मैंने पहले ही कवर कर लिया था इस एपिसोड में पिछले वाले। तो देखिए ना कितने इंटरेस्टिंग प्लेटफॉर्म है ये, और आपके अपने उपयोग के हिसाब से इन एआई टूल्स को यूज कर पाएंगे और आपके मन में भी एक सवाल उठेगा कि यार एआई टूल्स सच में वरदान है या अभिशाप है। तो भैया चलता हूं, अब खत्म करता हूं एपिसोड को, क्योंकि आज का इस एआई टूल वाला एपिसोड बाइट साइज का ही रखा था, इसे यहीं विराम देते हैं। तो लेता हूं आपसे विदा, तब तक आप मेरे पॉडकास्ट टेक स्टोरी का मजा लेते रहें, सुनते रहें डीप स्टोरी टेलर अमित को टेक स्टोरी गाना जियो सावन, स्पॉटिफाई और anchor dot F M slash deep tech stories पर। वॉइस मैसेज देना ना भूलें और इंस्टाग्राम पे तो आप मुझे फॉलो करते ही हैं पॉडकास्टर अमित पर। कैसा लगा एपिसोड बताएं खुलकर एआई टूल के पावर के बारे में।